जय हिंद दोस्तों, welcome to today exam classes. दोस्तों इस वीडियो में हम जीके के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद करेंगे जो बार-बार कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपके आने वाले कंपटीशन एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। अगर दोस्तों आप भी किसी कंपटीशन एग्जाम जैसे एसएससी, एनटीपीसी, यूपीएससी या रीट या एसआई जैसी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी जीके के क्वेश्चनों को जरूर याद करें, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन हैं जो आपके प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं, इसलिए इन सभी सवालों को आप जरूर याद करें। तो चलिए देखते, देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? तो दोस्तों तुलबुल परियोजना है वो झेलम नदी पर है। कहाँ पर है तुलबुल परियोजना? झेलम नदी पर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब जाएगा ऑप्शन बी, यानी स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय जनरल गवर्नर थे वो थे चक्रवर्ती राम गोपालाचारी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय है वो है सिकंदराबाद में, यानी इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अधिकार अब आपातकाल में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन की सुरक्षा का अधिकार है वो आपातकाल में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंगाओ नदी किस सागर में गिरती है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी पित्त सागर है जहां पर हंगाओ नदी गिरती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी अनुच्छेद 123 के द्वारा राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार सरोवर परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी सरदार सरोवर परियोजना का संबंध है वो गुजरात राज्य से संबंधित है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी सच्चिदानंद सिन्हा है जो संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष थे। कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा है जो संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष थे। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व हैं वो कर्नाटका राज्य में स्थित हैं।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? तो दोस्तों फातिमा बीबी है जो उच्चतम न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश थी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्राकृतिक रबर का प्रमुख उत्पादन निम्नलिखित में से किस राज्य में होता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी भारत में प्राकृतिक रबर है वो केरल राज्य में उत्पादित होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी कटक है, जहाँ पर भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान स्थित है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति है वो बोध गया में हुई थी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी स्वामी दयानंद सरस्वती हैं, जिन्होंने स्वामी परमहंस के याद में आर्य समाज की स्थापना की थी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी गुरुमुखी है वो पंजाबी भाषा की लिपि है। कौन सी है पंजाबी भाषा की लिपि? गुरुमुखी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कन्याकुमारी है जो दक्षिणी भूमि का दक्षिणतम किनारा है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी अरुणाचल प्रदेश है, जहां पर भारत में सबसे पहले सूर्य निकलता है। किस राज्य में निकलता है सबसे पहले सूर्य? अरुणाचल प्रदेश में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी मधुमेह रोग के प्रयोग में इंसुलिन का प्रयोग होता है। अगला अंतिम नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो दोस्तों विटामिन सी है जो आंवले में प्रचुर मात्रा में मात्रा में मिलता है। तो दोस्तों ये थे 20 जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बार-बार कंपटीशन एग्जाम में रिपीट होने वाले क्वेश्चन हैं।